नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। तो ये वीडियो हमारे बनाने का पर्पस ये है, चूँकि UP PRELIMS 2023 एग्ज़ाम में जो है आपके महज कुछ ही दिन, मैं बात करूँ तो 20 प्लस कुछ ही दिन आपको शेष है। आज से देखें तो आपको लगभग 22 दिन आपको शेष है। तो लास्ट के 20 दिन में अपना क्या STRATEGY रखें ताकि जो है आप UPPCS Prelims 2023 में क्वालिफाई कर सकें। क्योंकि कुछ बच्चों का मेरे पास मैसेज आया था कि वो सब्जेक्ट तो पढ़ रहे हैं, रिवीजन भी कर रहे हैं, लेकिन कंसेप्ट को रिटेन नहीं कर पा रहे हैं। एक सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, दूसरा भूल जा रहे हैं। कुछ लोगों का मैसेज था कि टेस्ट सीरीज वो दे रहे हैं बट टेस्ट सीरीज में उनका मार्क्स नहीं आ रहा है, और टेस्ट सीरीज दे तो हम कितना दें, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। कुछ लोगों का कॉन्फिडेंस तो इतना लैग हो चुका है कि वो मैसेज किए थे कि हमको UPPCS Prelims 2023 देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। ये सब समस्याएं जो है जनरली देखी जाती है, जो नए बच्चे होते हैं उनको ये समस्या देखने को मिलती है। तो आज जो है हम लोग इसके ऊपर बात करने वाले हैं, ये सब समस्या का जो है हम लोग हल ढूंढने वाले हैं। तो आज इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे, सबसे पहले देखेंगे एनालिसिस करेंगे हम लोग, सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस करेंगे on the basis of previous year question, यानी अभी तक UPPCS Prelims में जो भी एग्जाम हुए हैं उसके बेसिस पर हम लोग एनालिसिस करेंगे और उससे हमें पता चलेगा कि हमको जो है किस सब्जेक्ट पे जो है कितना जोड़ लगाना चाहिए। तो पॉइंट नंबर वन ये देखने वाले हैं हम। इसके बाद हम लोग देखने वाले हैं कि कौन सी हमें किताबें जो है रिसोर्स फॉलो करना चाहिए, चूँकि आपको पता ही है कि आज डिजिटलाइजेशन जो मार्केट का डिजिटलाइजेशन हुआ है तो इस समय रिसोर्सेज जो है आपके सामने आए दिन मार्केट में कुछ नए नए रिसोर्सेज मिलते रहते हैं। तो ऐसे में जो है बच्चे दिग्भ्रमित हो जाते हैं और लास्ट टाइम में आपको पता है कि आप मैक्सिमम बुक को यदि अप्रोच करेंगे तो आपका रिजल्ट जो है गड़बड़ होने का चांसेज उतना ही ज़्यादा होगा। तो इसके ऊपर भी हम लोग बात करने वाले हैं। साथ साथ जो अभी का जो चर्चित मुद्दा है कि क्या परीक्षा तिथि में बदलाव होगा। दूसरा नंबर हम लोग देखेंगे कि जो आवेदक हैं वो कितने लोग आवेदन किए हैं इस एग्जाम के लिए। इसके अलावा हम लोग देखेंगे कि इसमें पदों की संख्या कितनी है, कितने जो है पोस्ट निकले हुए हैं। साथ साथ ये भी हम लोग देखेंगे कि चूंकि कुछ बच्चों का प्रश्न था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करे या ना करे। इसके अलावा देखेंगे कि टेस्ट सीरीज हम लोग हल करें या ना करें, और अब से टेस्ट सीरीज हमको हल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और कितना टेस्ट सीरीज हमें हल करना चाहिए। तो इन सब मैटर पे हम लोग एक एक करके बात करेंगे। तो जो भी UPPCS Prelims 2023 से जो भी बच्चे होंगे जो इसका प्रिपरेशन करते होंगे उनको ये वीडियो जरूर आप लोग फॉरवर्ड कर देंगे, ताकि यदि ये सब समस्याएं उनके दिमाग में चलती हो तो उनका जो है ये हल निकल सके। अब देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा हो, यहाँ पे दो बच्चे दिख रहे हैं। एक जो आपको यहाँ पे दिख रहा है इसको मान लेते हैं कि ये नाम का कोई बच्चा है, ये बी नाम का। तो यहाँ पे देखेंगे तो ये बच्चा जो है कुछ अधिक ही परेशान आपको दिख रहा है। वजह क्या है, ये नया बच्चा है जो UPPCS Prelims 2023 में पहली बार बैठने वाला है। अब इसके सामने समस्या है कि कोई इसको बता रहा है कि आप जो है पूरा सिलेबस देख लो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देख लो, क्वेश्चन का एनालिसिस कर लो। अब ये नया बच्चा जो है ये सब सारा काम इस टाइम में नहीं कर सकता है। ये पुराना बच्चा को यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तो ये पूरा कंसंट्रेट होकर जो है ये बुक को पढ़ रहा है।
तभी बच्चा, नया बच्चा काफ़ी परेशान है इन सब बातों को लेके। तो इन सब समस्याओं का हम लोग हल यहाँ पे ढूंढने का प्रयास करेंगे। इससे पहले हम लोग trend analysis देखें, दो तीन बातों को ध्यान से देख लेते हैं, चूँकि ये मार्केट में अभी काफ़ी जो है फैल रहा है। पहला बात देखें, परीक्षा तिथि में बदलाव को लेके। अभी तक जो आपका परीक्षा तिथि निर्धारित है वो आपको चौदह मई है और अभी तक कोई बदलाव नहीं किया गया है। तो जब तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आता है, अभी दो चार पाँच दिन में आपको अपडेट ऐसे आ जाना चाहिए, तब तक जो है इसी दिन को मान के अपना प्रिपरेशन आप करते रहें। ये देखेंगे तो ये समस्याएं जो है हमेशा एग्जाम से पहले देखने को मिलती है। ये 2023 में पहली बार नहीं है, ये हमेशा होते रहता है। तो आप जो है अपना तैयारी बिल्कुल जिस डायरेक्शन में अभी जा रहे हैं आप आप अपना जो है डायरेक्शन बिल्कुल चेंज ना करेंगे कि एग्ज़ाम जो है आगे बढ़ेगा। और दूसरी बात, एग्ज़ाम डेट यदि आगे भी बढ़ेगा तो कितना आगे बढ़ेगा? हो सकता है कि मैक्सिमम बढ़े तो कितना, आपका मई में एग्ज़ाम नहीं हो तो जून में एग्ज़ाम हो, ठीक है। तो अधिक जो है यहाँ पे दिन आपको एग्ज़ाम में नहीं बढ़ाया जाएगा। दूसरा बात, आवेदक का जो है संख्या कितना है, तो अब की बार देखेंगे तो आवेदक का संख्या थोड़ा सा कम है प्रीवियस से। अब की बार लगभग साढ़े पाँच लाख लोग जो है यहाँ पे आवेदन किए हैं, ठीक है। इसका वजह ये भी हो सकता है कि UPSC का एग्ज़ाम भी आपको मई महीने में अट्ठाईस तारीख को है। उसके अलावा एक वजह ये भी देखने को हो सकता है कि यूपी पीसीएस में देखेंगे तो मेंस में आपको सिलेबस में चेंज किया गया और ऑप्शनल सब्जेक्ट को हटाया गया। तो ये सब जो है रीजन हो सकते हैं। बाकी इसके ऊपर जो है हम लोग बाद में डिटेल में कभी बात करेंगे। देखिए, तो यहाँ पे साढ़े पाँच लाख लोग टोटल अप्लाई किए हैं। तीसरा बात, यहाँ पे पोस्ट का संख्या कितना है, तो जब ये नोटिफिकेशन आया था तो यहाँ पे 173 आपको पोस्ट जो है बताया गया था, फिर इसको बढ़ा के जो है 260 के करीब में किया गया और अभी जो है करेंट यहाँ पे 350 के करीब में आपका ये पोस्ट हो चुका है। अभी हो सकता है कि 350 से भी आपको ये आगे जाए, ठीक है। तो यहाँ पे पोस्ट का संख्या अच्छा खासा है और अच्छे अच्छे पोस्ट हैं इसमें, तो आप जो है ये चांस मिस नहीं करेंगे, बिल्कुल अपने तैयारी को सही डायरेक्शन में रख के आगे बढ़ेंगे। चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं trend analysis. देखिए 2018 में जो है सिलेबस में बदलाव किया गया, तो उसके बाद कहीं हम लोग देखेंगे, क्योंकि trend analysis देखने का मतलब यही होता है कि आप सही ट्रेंड को पकड़ें। तो 2018 से पहले हम लोग एनालिसिस नहीं देखेंगे, देखेंगे 2019, 2020, 21 और 22 में क्या स्थिति है सब्जेक्ट वाइज। पहला देखें यहाँ पे समसामयिक यानी करंट अफेयर। करंट अफेयर के देखेंगे तो 2022 में देखिए 30 प्रश्न आपसे पूछे गए थे, 2021 में 33, 2020 में आपको 28 और 25। इसमें यदि आप UP special current affair add कर देंगे तो ये अब लगभग आपको कितना हो जाएगा, 35 क्वेश्चन हो जाएगा।
और ये 35 क्वेश्चन पे यदि आपका कमांड है तो आपका जो है प्री एग्जाम निकालने में काफ़ी सहायक जो है सिद्ध हो सकता है। दूसरा देखें यहाँ पे साइंस है। साइंस में देखेंगे तो प्रीवियस ईयर जो है आपको 2022 में 22 क्वेश्चन लगभग देखने को मिले थे, उससे पहले यहाँ 24 है, 11 और 25। तो यहाँ पे देखिए तो अप्रॉक्स जो है 20 जो है के आसपास यहाँ पे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तीसरा देखिए इतिहास। इतिहास में देखिए यहाँ पे दो सेक्शन बनाया गया है, एक तीन नंबर और एक चार नंबर आपको दिख रहा होगा। एक तरफ जो है प्राचीन और मध्यकालीन इतिहास रखा गया है। इसमें देखेंगे तो 2022 में सेवन प्लस एट यानी प्राचीन से सात क्वेश्चन और मेडाइवल से जो है आपको आठ क्वेश्चन। 2021 में देखेंगे तो देखिए यहाँ पे चार प्लस चार, दो हज़ार बीस में छः प्लस दस है और 2019 में ये लगभग जो है तेरह क्वेश्चन। यानी देखें तो यहाँ से भी आपको तेरह से पंद्रह क्वेश्चन जो है प्राचीन और मध्यकालीन भारत के इतिहास से देखने को मिल रहा है। इसके अलावा देखेंगे इंडियन जो है फ्रीडम स्ट्रगल यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से, यानी मैं बात करूं मॉडर्न इंडिया की, तो यहाँ से देखेंगे तो लगभग लगभग एक प्लस दस क्वेश्चन यहाँ से देखने को आपको मिल रहे हैं। इसके अलावा नेक्स्ट देखें आप राज्य व्यवस्था यानी पॉलिटी से, तो यहाँ से देखेंगे तो ये 20, 20, 26 और 2022 में देखें तो यहाँ पे 16 क्वेश्चन आपको देखने को मिले थे। तो हो सकता है कि अब की बार 20 क्वेश्चन आ जाए, 25 क्वेश्चन आ जाए, यानी मान के मोटा मोटा चले आप तो 15 से जो है 20 क्वेश्चन यहाँ से एटलीस्ट आपको देखने को मिलेंगे पॉलिटी से। इसके बाद ज्योग्राफी की बात करते हैं तो यहाँ पे वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडिया ज्योग्राफी दोनों इंक्लूड करके देखें तो प्रीवियस ईयर में 18 क्वेश्चन, इससे पहले 14, 16 और 24। तो यहाँ से भी वही स्थिति लगभग बनी हुई है कि 18 से 20 क्वेश्चन यहाँ भी आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट देखें इन्वायरमेंट पर्यावरण, तो यहाँ से जो है ध्यान देंगे तो यहाँ भी जो है आपको आठ, चार, तेरह और चौदह, मतलब मान के चलिए यहाँ से भी आपको पाँच सात क्वेश्चन जो है देखने को मिलेंगे पर्यावरण से। उसके अलावा हम लोग देखें भारत की अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी से देखें तो इकोनॉमी से देखेंगे प्रीवियस ईयर में चार क्वेश्चन, उससे पहले आठ क्वेश्चन, दस क्वेश्चन और चौदह क्वेश्चन, यानी प्रीवियस दो साल में देखेंगे दो हज़ार बीस इक्कीस में तो ये लगभग जो है आपको पाँच से दस के बीच में है। नेक्स्ट देखेंगे उत्तर प्रदेश स्पेशल और करंट अफेयर, यानी यूपी स्पेशल के साथ करंट अफेयर, तो यहाँ पे आठ, आठ, आठ और 2019 में आपको एक देखने को मिला था। अब ये यहाँ पे संभावना बनता है चूंकि आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल आपको ऐड किया गया है मेंस के सिलेबस में, हो सकता है आपको कि उत्तर प्रदेश स्पेशल और करंट अफेयर से आपको ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिले, एटलीस्ट मान के चले सात आठ क्वेश्चन तो आपको मिलेंगे ही। इसके अलावा मिसलेनियस है विविध, यहाँ से देखेंगे तो पाँच, बाईस, तेरह और बीस, दो हज़ार जो है बाईस में बीस क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिले थे। तो ये तो अपना हुआ trend analysis कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से कितने बन रहे हैं, तो आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको जो है अब कहाँ जो है किस सब्जेक्ट पे कितना जोड़ लगाना चाहिए। यहाँ पे यदि प्रायोरिटी ऑर्डर हम लोग डिसाइड करें तो समसामयिक ये नए और पुराने बच्चे दोनों के लिए ही नया होता है, तो यदि इस पे आपका कमांड अच्छा है तो आप जो है एग्जाम में अच्छा कर सकते हैं। तो प्रायोरिटी ऑर्डर में जो है समसामयिक को आप एक नंबर पे यहाँ पे रख सकते हैं। इसके अलावा साइंस को भी आप यहाँ पे प्रायोरिटी ऑर्डर में लेके चलेंगे इतिहास, चूंकि स्टेटिक है, ये चेंज यहाँ पे कुछ होता नहीं है, फैक्ट जो है रिपीटेड है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, इसको भी आप तीन नंबर पर रख के यहाँ पे चल सकते हैं। इसके अलावा पॉलिटी को आप चार नंबर पे यहाँ पे रख के चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ भी क्वेश्चन बहुत बड़े जो है नहीं बनाए जाते हैं, बहुत कंसेप्चुअल नहीं, रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं। इसके अलावा मैं ज्योग्राफी की बात करूँ तो इसको पाँच नंबर पर आप रख के चल सकते हैं। और इसके अलावा यदि आपका जो है यूपी स्पेशल और विविध, इस पर थोड़ा यदि कमांड अच्छा है तो आपको जो है एग्जाम में क्वालिफाई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आइए हम लोग देख लेते हैं कि प्रायोरिटी ऑर्डर जो है हम लोग को कौन कौन से सब्जेक्ट पर रखना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले जो है आपको करंट अफेयर, करंट अफेयर आपका बिल्कुल ही मजबूत होना चाहिए। अब करंट अफेयर कहाँ से करें, अभी हम थोड़ी देर बाद आपसे बात करेंगे। क्योंकि यहाँ से जो है हम लोग देखे थे कि तीस से जो है पैंतीस क्वेश्चन यदि यूपी स्पेशल करंट अफेयर को मिला दें, और आपको पता है यदि आप सौ क्वेश्चन यदि सही सही करके आ जाते हैं एग्जाम में डेढ़ सौ में, तो आप जो है क्वालिफाई कर जाएंगे एग्जाम। तो यहाँ पे तीस से तीस से पैंतीस सौ में कितना मायने रखता है, तीस से पैंतीस परसेंट आप समझ सकते हैं। दूसरा ज्योग्राफी यहाँ पे दिख रहा है आपको, पॉलिटी दिख रहा है, साइंस और हिस्ट्री, ये सब जो स्टेटिक सब्जेक्ट है, यहाँ पे साइंस हो गया, ठीक है, हिस्ट्री हो गया, तो इस पर भी आपका कमांड अच्छा होना चाहिए। यहाँ से भी क्वेश्चन जो है आप देखे थे अभी साइंस से लगभग बीस क्वेश्चन तो आपको देखने को मिलेंगे ही। इसके अलावा हिस्ट्री में भी आपको बीस क्वेश्चन मिनिमम देखने को मिलेंगे, इससे अधिक ही हो सकते हैं। इसके अलावा देखेंगे तो पॉलिटी में आपको अभी हम लोग देखे थे कि बीस क्वेश्चन यहाँ से भी देखने को मिलेंगे, और ज्योग्राफी में भी लगभग अप्रॉक्स बीस क्वेश्चन। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बीस चौका यहाँ पे अस्सी हो गया और तीस एक सौ दस, यानी एक सौ दस से एक सौ पंद्रह नंबर ये जो आपको जितने सब्जेक्ट दिख रहे हैं यहाँ से देखने को मिलेंगे। तो इस पर यदि आपका कमांड अच्छा हो जाता है, इसमें आप टॉपिक सेलेक्ट करके यदि आप पढ़ लेते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलिए, इसके अलावा आपका इकोनॉमी बचता है। अब इकोनॉमी में सिलेबस बहुत बड़ा है, इसमें आप क्या कर सकते हैं, तो इसमें आप बजट देख सकते हैं। बजट से क्वेश्चन फिक्स आते ही हैं। बजट में आप इंडिया का, भारत का साथ साथ यूपी का बजट भी देख सकते हैं और एक आध टॉपिक जैसे बैंकिंग, इन्फ्लेशन वगैरह थोड़ा देख सकते हैं। और चूंकि इकोनॉमिक्स करंट अपडेटेड होता है तो आप करंट अफेयर जैसे कवर करेंगे तो उसमें इकोनॉमिक्स का भी बहुत सारा सिलेबस कवर हो जाएगा। मिसलेनियस के ऊपर जो है इसमें बहुत सारे टॉपिक होते हैं, यूपी स्पेशल भी ऐड होता है, तो इसके लिए जो है आप अभी हम बात करेंगे कौन सा मटेरियल आप लोग देखेंगे। इसके अलावा आपको प्री में जो है एक और पेपर होता है। देखिए, नए लोग जो भी नया एग्जाम दे रहे होंगे उनके लिए मैं बता दूं, ठीक है, प्री में आपका दो पेपर होता है यहाँ पे, एक जीएस पेपर वन होता है और एक सी सेट का पेपर होता है। सी सेट जो है आपको क्वालिफाइंग इन नेचर होता है, लेकिन यदि आप क्वालिफाई नहीं करते हैं तो आपका ये प्री का पेपर चेक ही नहीं किया जाएगा। तो सी सेट के ऊपर भी हम लोग बात करेंगे और सी सेट के ऊपर मैं एक आज जो है यहाँ पे टेस्ट सीरीज बना भी चुका हूँ, इस पे इसके ऊपर एक मैं आपको लेक्चर बनाऊंगा, वो लेक्चर देखने के बाद आप सी सेट इजीली क्वालिफाई कर पाएंगे। इसके लिए आपको ज़्यादा जो है मुश्किल जो है मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा।
तो चलिए हम लोग सब्जेक्ट वाइज देख लेते हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट में हमको अभी क्या क्या करना चाहिए। चूँकि लास्ट टाइम आ गया है, समय जो है काफ़ी कम बचा हुआ है और इस टाइम में जो है यदि बेस्ट अप्रोच हम लोग नहीं अपनाते हैं, स्मार्ट अप्रोच नहीं अपनाते हैं तो हम प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं। देखिए, बात करें यदि हम लोग बुक का, तो बुक में मार्केट में बहुत सारी बुक हैं, बहुत सारी किताबें हैं, ठीक है। तो कौन कौन सी किताबें फॉलो करें हम लोग? ये कहा जाता है कि यदि आप एक ही बुक, कोई भी एक किताब, बहुत अच्छा किताब यदि आप पांच बार पढ़ लेते हैं तो पांच किताब पढ़ने से ये आपको बेस्ट होता है। यानी पांच आप डिफरेंट डिफरेंट किताब पढ़ते हैं और इसका रिवीजन नहीं करते हैं और कोई एक किताब आप जो है पांच बार पढ़ लेते हैं। देखिए एक्चुअली में होता क्या है, आपको जो है कंसेप्ट को एग्जामिनेशन हॉल तक लेके जाना होता है। जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे आप कंसेप्ट को नहीं ले जा पाएंगे। तो इसलिए एक ही जो है कोई भी बेस्ट रिसोर्सेज जो है आप फॉलो करें और उसी को बार बार रिपीट करें। चूँकि आपको पता ही है कि पत्थर कितना हार्ड होता है, उस पर भी अगर एक एक बूंद जो है पानी गिरता है तो उस पर भी निशान वो अपना छोड़ देता है। तो इसलिए जो है आप लोग सोर्सेज जो है लिमिट रखेंगे। मैं अभी डिस्कस कर रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पे करंट अफेयर के मैं ऊपर बात कर रहा हूँ। तो आज तक आप लोग जो है करंट अफेयर के ऊपर काम करते आ रहे होंगे, बहुत सारे लोग बहुत सारा मैगजीन, मंथली मैगजीन पढ़े होंगे। अब लास्ट टाइम में आपको क्या करना चाहिए, तो देखिए मार्केट में कुछ अभी जो है मैगजीन हाल ही फिलहाल आई हुई है, उसमें से एक आध मैगजीन यदि आप देख लेते हैं, जैसे एक आपको आया हुआ है घटनासार, मैं बात कर रहा हूँ यूपी स्पेशल के लिए, और एक आपको है घटना चक्र, ठीक है। तो घटना चक्र या घटनासार दोनों में से आप कोई भी एक पुस्तक ले लें और इसको पूरा जो है थ्रोली पढ़ जाएं। और घटनासार जो है आपको यहाँ पे कल से जो है घटनासार का वीडियो अपलोड किया जाएगा, ये मैगजीन आपको यहाँ पे कंप्लीट कराया जाएगा। तो लेक्चर आप जाके वहाँ पे देख के और ये जो है इस पे आप करंट अफेयर पे कमांड बना सकते हैं। चूँकि ये जो आपको बुक है ये यूपी स्पेशल को ध्यान में रख के ही बनाया गया है, यूपीपीसीएस को ध्यान में रख के बनाया गया है। तो ये इसमें से जो है आपको डायरेक्टली आप देखेंगे आफ्टर एग्जामिनेशन आप देखेंगे इसमें बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। प्रीवियस ईयर भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें देखने को मिले थे, तभी भी आपको डायरेक्टली देखने को मिलेंगे। तो इसको आप जरूर कर लेंगे, आप घटनासार कर लेंगे या घटना चक्र, दोनों में कोई एक करेंगे। देखिए अभी ज़्यादा भटकाव नहीं रखना है, ज़्यादा जो है रिसोर्सेज को फॉलो नहीं करना है, तो एक आप दोनों में कोई एक कर लेंगे। यहाँ पे घटनासार आपको कराया जाएगा इस चैनल पे। दूसरा यहाँ पे देखें विज्ञान दिख रहा है, साइंस। अब साइंस के लिए जो है आज तक आप कुछ पढ़े होंगे, जहां से भी जो भी आपके पास नोट्स वगैरह है उसका रिवीजन करें। साथ साथ जो है घटना चक्र का जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, घटना चक्र का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोग यहाँ से कर लें, ठीक है। इसके अलावा जो है आपको ज़्यादा इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। बाकी मैं बात कर रहा हूँ अभी आपको, मैं सारा ये जब बुक डिस्कशन कर लेता हूँ इसके बाद एक मैं आपसे जो है बात डिस्कस करने वाला हूँ। नेक्स्ट देखिए पॉइंट नंबर थर्ड, यहाँ पे इतिहास। यहाँ पे देखिए एनिसेंट है, मेडाइवल है और इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल यानी मॉडर्न इंडिया की बात हो रही है। अब इसमें भी आप क्या करें, अभी लास्ट टाइम है, एक बार क्या करें आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट होते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहाँ से देखेंगे, घटना चक्र से देखेंगे, ठीक है। और इधर जो भी लेटेस्ट तीन चार साल का क्वेश्चन आया हुआ है, चाहे यूपी का कोई भी एग्जाम हो, ठीक है, यूपी का कोई भी एग्जाम हो, जो यूपी जो है कंडक्ट करता है, यूपी में कंडक्ट किया जाता है, उसका आप सारा प्रीवियस ईयर लास्ट तीन चार साल का देख लें, चाहे वो साइंस का हो, चाहे वो इतिहास का हो, या आपको इतिहास में जो है मॉडर्न इंडिया हो, पॉलिटी का हो, भूगोल का हो, एक बार जो है तीन चार साल का क्वेश्चन देख लेंगे। मेरा प्रयास रहेगा कि मैं जो है इधर जितना आपको एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है मैं सारा कुछ जो है आपको डिस्कस कर दूं। तो इधर तीन चार साल में जो भी प्रश्न आए होंगे मैं उसको डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, हम लोग भारतीय राज्य व्यवस्था के ऊपर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए कंसेप्ट जो है यहाँ पे लिमिटेड है और अब टाइम नहीं है कि मैं आपको बोल दूं कि आप लक्ष्मीकांत जाके पढ़ें या एनसीईआरटी पढ़ें और कंसेप्ट अपना बिल्डअप करें। तो आप अभी स्मार्ट अप्रोच यहाँ से क्या अपना सकते हैं कि आप जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लें इसका, ठीक है, घटना चक्र का पूर्वावलोकन का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लें। यहाँ पे एक आपका अच्छा जो है यहाँ पे कंसेप्ट बिल्डअप हो जाएगा। साथ साथ मैं जो है पॉलिटी के लिए जो है एक स्पेशल लेक्चर लेके आऊँगा, जो आपका जैसे आप मैराथन क्लास सुनते होंगे वैसा ही कुछ लेक्चर होगा आपको एक, जिसमें जो है पाँच छः घंटे में जो है पूरा पॉलिटी हम कवर करने का प्रयास करेंगे। तो वो लेक्चर आप लोग देख लेंगे, मैं जल्द ही इसको अपलोड कर दूंगा। मैं हिस्ट्री के लिए भी आपको एक वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। इसके अलावा एक साइंस को भी लेके मैं वीडियो आऊँगा, क्योंकि साइंस में बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम है, मेरे को कुछ पर्सनली मैसेज भी आया था। इसके अलावा यहाँ पे आपको यूपी स्पेशल, यूपी स्पेशल में यूपी का मैप, यूपी का जनगणना, ये सब वीडियो मैं आपको इधर दो चार पाँच दिन में ये सारा आपको अवेलेबल करा दूंगा। ये सब देख के आप जाके अपना रिवीजन कर सकते हैं, साथ साथ जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं ज्योग्राफी है आपका। अब देखिए ज्योग्राफी में बात करेंगे तो ज्योग्राफी का सिलेबस जो है काफ़ी बड़ा है। एक आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी है गया, इंडिया का ज्योग्राफी हो गया, साथ साथ इसमें यूपी स्पेशल भी आप ऐड कर सकते हैं क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं आप, टॉपिक जो है कुछ हाईलाइटेड टॉपिक जो है देख सकते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लें। इसके अलावा जनगणना जरूर देखना है, यहाँ से एक दो क्वेश्चन फिक्स है जनगणना से। इसके अलावा जो है आप जैसे पहाड़ी वगैरह है या रिवर है, झील है, कौन माउंटेन कहाँ है, ये सब प्रश्न जो है जनरली यहाँ पे देखने को मिला है। तो ये सब आप टॉपिक कर सकते हैं कि कौन सा झील कहाँ है, ठीक है, विश्व में जो है पर्वत कहाँ है, घास का मैदान कहाँ है, ये सब जो है आप करेंगे। ये मैं एक प्रयास करूंगा कि आपको जो है एक लेक्चर में आपको दे दूं। इसके अलावा देखें यहाँ पे इन्वायरमेंट है, तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, आप केवल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लें, घटना चक्र का पूर्वावलोकन जो है देख लें। यहाँ पे चूंकि अधिक नंबर का क्वेश्चन बनता नहीं है। इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, बात करते हैं इकोनॉमिक्स की। इकोनॉमिक्स में मैं आपको थोड़ी देर पहले बताया कि सबसे पहले आपको क्या करना है, बजट, ठीक है। अब बजट में भी क्या करना है, आपको इंडिया का भी बजट देख लेना है, प्लस यूपी का भी बजट देख लेना है, ठीक है। लेटेस्ट जो भी बजट है इसको देख लेना है। मैं यहाँ पे बजट के लिए एक लेक्चर आपको बना दूंगा। इसके अलावा यहाँ पे जो है थोड़ा सा आप इन्फ्लेशन वगैरह, बैंकिंग वगैरह देख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल है या करंट अफेयर है।
तो उत्तर प्रदेश स्पेशल में क्या हो गया, आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल के लिए यहाँ पे हम एक वीडियो आपको, एक वीडियो में तो एक्चुअली कवर नहीं होगा, बहुत बड़ा सिलेबस है इसका, तो दो तीन वीडियो मैं आपको यहाँ पे अपलोड कर दूंगा इसको लेके, जिसमें उत्तर प्रदेश स्पेशल कवर कराएंगे, उत्तर प्रदेश का मैप और उसके साथ साथ जो भी उत्तर प्रदेश में हाईलाइटेड चीज़ है, उत्तर प्रदेश में बाघ अभयारण्य कहाँ कहाँ है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में कौन से ज़िले में क्या उत्पादन जो है होता है, वन डिस वन जो है आपको वन डिस्ट्रिक्ट जो वन प्रोडक्ट वाला जो अभी मैटर चल रहा है, तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में क्या जो है फेमस है, ये सब जो है क्वेश्चन जनरली देखने को मिलता है। तो ये सब मैं आपको एक वीडियो में, एक नहीं मैं बताया कि एक या दो पार्ट में इसको मैं करा दूंगा। साथ साथ मिसलेनियस के ऊपर भी आप लोग जो है जैसे परीक्षा वाणी वगैरह का मटेरियल आता है तो आप वहाँ से देख सकते हैं। ये तो बात हो गई आपका बुक का, ठीक है। अब देखिए, अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। क्वेश्चन था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करे या नहीं करे, तो मैं इसको स्पेशल जो है यहाँ पे स्टार लगा रहा हूँ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको करना ही है, ठीक है। मैं यहाँ पे जो है करने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराने का आपको प्रयास करूंगा, जल्द से जल्द ही प्रोवाइड कर दूंगा। ये सारा एग्जाम से पहले आपको मिल जाएगा, तो बिल्कुल एक सीक्वेंस में चलते रहें। पहले से आप यदि कर लिए हैं तो बहुत ही अच्छा बात है। चूंकि अच्छा, आपको ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन केवल UPPCS Prelims 2023 के लिए नहीं करना है, यूपी में जो भी एग्जाम पिछले तीन चार साल में कंडक्ट हुए हैं, ठीक है, यूपी जो भी एग्जाम कंडक्ट किया है उस सारा का जो है तीन से चार साल का आप कम से कम सारा क्वेश्चन देख ले। आप देखेंगे एग्जाम बाद मैं आपके पेपर का भी एनालिसिस लेके आऊँगा, तो उसमें से आप देखेंगे तो लगभग आपको बीस से पच्चीस परसेंट क्वेश्चन यहाँ से रिपीटेड देखने को मिलेंगे। अब ये जरूरी नहीं है कि एज it is जो है डाटा वाइज रिपीट करे, लेकिन उस कंसेप्ट के इर्द गिर्द जो है वो आपको रिपीटेड देखने को मिलेगा। इसके अलावा नेक्स्ट मैटर आता है टेस्ट सीरीज को लेके, और इस पे जो है काफ़ी लोगों का सवाल है कितना टेस्ट सीरीज करना चाहिए, कब तक टेस्ट सीरीज करें, एग्जाम के कितने दिन तक, कितने दिन पहले तक टेस्ट सीरीज करें। देखिए, एक तो होता है आपका रिवीजन, जो भी आज तक आप अपना नोट्स वगैरह पढ़ते आए हैं उससे आपका एक कंसेप्ट बिल्डअप हो चुका होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट जो बात यह है यहाँ पे कि मैटर ये है कि टेस्ट सीरीज हम लोग कहाँ कहाँ से लगाएं। अब देखिए, टेस्ट सीरीज लगाने से फायदे क्या क्या होते हैं, तो आपको बहुत सारा नया नया क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है जो आप कंसेप्ट में कवर नहीं किए होंगे, जो आप मटेरियल में पढ़ नहीं पढ़े होंगे, चाहे आप किसी संस्थान से जुड़े हैं या नहीं जुड़े। आप, आप यदि मान लीजिए कि पर्सनली आप कोई मटेरियल जो है सेलेक्ट करके पढ़ाई कर रहे हो, तो यदि वहाँ से कंसेप्ट कवर नहीं हुआ है तो टेस्ट सीरीज में कुछ नए नए आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, वो वहाँ से आपका कवर हो जाता है। और जो आपके कंसेप्ट में लूप होल होता है, ठीक है, उसको ये क्या कर देता है, पूरा कर देता है। दूसरा, आपका जो भी पुराना क्वेश्चन होता है वो रिवीजन आप यहाँ से कर लेते हैं, जिससे जो है आपको पता ही है कि रिवीजन ही जो है सक्सेस का की है। देखिए, एक होता है आपका पढ़ना और दूसरा होता है रिवीजन करना, ठीक है। तो एक बार फर्स्ट बार आप पढ़ते हैं तो आपको जो है ऐसा लगता है कि हाँ हम सारा कुछ सीख लिए, लेकिन थोड़े दिन बाद आपको पता चलता है कि हमें जो है इसका दस परसेंट ही याद है। यदि आप इसका रिवीजन कर लेते हैं, चूंकि हमारा माइंड ऐसे जो है डिजाइंड किया गया है, ऐसे हमारा माइंड है कि यहाँ पे जो है आप जो बात याद रखना चाहेंगे वही याद होगा, नहीं तो देखेंगे तो एक दिन में हजारों थॉट हमारे सामने आती है। यदि हम सारा चीज़ ही हमारा ब्रेन याद करके रखता तो हम पागल ही हो जाते हैं, ठीक है। तो हम जो चाहेंगे वही याद रख सकते हैं। इसका मतलब कि हम जिस घटनाओं को बार बार रिपीट करेंगे वही हमारे ब्रेन में क्या होगा, स्टोर होगा। तो रिवीजन तो बिल्कुल करना ही है। तो मैं टेस्ट सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब टेस्ट सीरीज कितना लगाना चाहिए, तो एटलीस्ट देखिए तो आप तीस से जो है पैंतीस, तीस से पैंतीस टेस्ट सीरीज यदि आप लगा लेते हैं। अब टेस्ट सीरीज ये कहाँ से लगाएं, तो जो भी रिपोर्टेड इंस्टीट्यूट है, जैसे dristi ias हो गया, आपको Dhyeya IAS हो गया, जीएस वर्ल्ड हो गया, Sanskriti ias हो गया, ये जो भी आपको रिपोर्टेड इंस्टीट्यूट है, ये टेस्ट सीरीज अच्छा अच्छा आपको डिजाइन करते हैं, अच्छा अच्छा बनाते हैं, तो इनका टेस्ट सीरीज आप लगा सकते हैं। ऐसे टेस्ट सीरीज के लिए मैं बता दूं आपको यहाँ पे कि इस चैनल पे जो है आपको लगभग बीस टेस्ट सीरीज अपलोड कर दिए गए हैं। dristi ias का लगभग लगभग कंप्लीट हो गया है, वहाँ पे ग्यारह टेस्ट सीरीज, एक दो इसमें बचा हुआ है। इसके अलावा Dhyeya IAS का भी यहाँ पे टेस्ट सीरीज चल रहा है, जीएस वर्ल्ड और साथ साथ Sanskriti ias का भी चार पांच टेस्ट करा दिया गया। तो आप टेस्ट सीरीज जाके देख सकते हैं। अब टाइम कम है, इतना टेस्ट सीरीज कैसे करेंगे, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, वो टेस्ट सीरीज के वीडियो को वन पॉइंट टू फाइव या वन पॉइंट फाइव पर करके सुन सकते हैं। ये काम आप कर सकते हैं, ठीक है। और कम टाइम में जो है टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप आप जाकर ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पे इसका पीडीएफ भी अवेलेबल है, तो आप चाहें तो डायरेक्ट जो है पीडीएफ को वहाँ पे पीडीएफ ओपन करके वहाँ से भी अपना टेस्ट जो है कर सकते हैं। अब टेस्ट देके जो है आपको डिमोरलाइज नहीं होना है। बहुत सारे बच्चों का ये रिप्लाई आ रहा था कि टेस्ट में मार्क्स ही नहीं आ रहा मेरा, तो आपको बिल्कुल डिमोरलाइज नहीं होना है। मैं बताया कि टेस्ट से दो ही है, एक आप तो रिवीजन करेंगे, दूसरा आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए, तो I think जो है आप लोगों का जो भी कंसेप्ट डाउट होगा क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा यदि कोई भी आपका डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। UPPCS Prelims 2023 से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। मैं जैसे बताया हूँ कि आपको सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर रिवीजन कराऊंगा, तो एक एक वीडियो होगा, लंबा लंबा लेंथ का वीडियो होगा, उसमें जो है मैक्सिमम कंसेप्ट जो है कवर करने का कोशिश करेंगे। साथ साथ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो यूपी में आया हुआ है वो भी यहाँ पे करा देंगे। और तीसरा बात, घटना सार का करंट अफेयर कल से आपको यहाँ पे डेली अपलोड किया जाएगा, तो उसे भी आप जरूर देखेंगे, एक दो बार रिपीट कर लेंगे, आपको याद हो जाएगा। टेस्ट सीरीज आप जाके जो है जरूर अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। बाकी जो भी आप आज तक नोट्स बनाए होंगे उसको जरूर एक बार रिवीजन कर लेंगे। चलिए, तो इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। यदि आपका कोई फीडबैक कमेंट होगा इससे रिलेटेड, ठीक है, तो आप जरूर यहाँ पे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।